मेरट में साथवी क्लास के नाबालिक छात्रा के साथ दुशकर्म का शर्मनाक मामलास्तान ने आया है लड़की कून से लटपत भी होशी की हालत में घर से कुछ दूरी पर जंगल में मिली इसके बाद अब परजनों की शिकायत पर आरूपी यूबक को गिरफतार कर लिया गय जहां 15 साल की नाबालिक छात्रा के साथ देर रात मुहले के ही कुछ लड़कों ने दुशकर्म की वारदात को अंजाम दे डाला परजनों की माने तो वे लोग छट पर सो रहे थे लड़की किसी काम से नीचे आई जिसके बाद उसने दर्वाजा खोला और मुहले के ही जन्गल में मिली जिसके बार परजनों ने उस्पतार में भर्ती करा दिया लड़की ने होश में आने के बाद बताया कि उसके साथ दुशकर्म हुआ है और मुहले के ही लड़कों ने इस तर्वनाख वारदात को अंजाम दिया है जिसके बाद पुलिस एक्टिव मोड में आई और आरोपी यूद्कों को गिरतार कर लिया गटना ये पानी तो मेरे घर मानी रहा था बहार टोटीव में पानी आ रहा था जैसे लड़की ने गेट कोल के भार आई दो लड़की खड़े दोहां पर ज्ञान करा इनो लड़की ने एक का नाम बताया भी कि होस्बे होस अबिक तो के लड़को वाया प्रफ्ट नगर में देर रात की घटना एक दर्फ्टी के द्वारा पर भी ओपन जिकत कराया गया कि उसकी पुत्री है रात्री में जो है दिखा तो घर में नहीं थी जानकारी घरी तो एक पास में रहने वाला एक ती उसको लेकर गया और उस प्रिट कारवाई करते हुए आरोपी को गिरफतार कर लिया है बालिका को मेडिकल परिशन के लिए चिकित साले भेजा गया है अभी अपन जिकित करने के बाद तुरंतीस में विश्ना तक करवाई की जा रही है विश्ना की पर में आगे जैसे साक्षा एंग उस्तिया है